क्या आदिपुरुष के मेकर्स हमें स्कैन कर रहे है थारा भाई जोगिंदर रोडीज में आ है इंस्टाग्राम पर अभी कोई भी ब्लू टिक लेके वरिफाइड हो सकता है इतना ही दिल जी दो संज टेलर स्विफ्ट को डेट कर रहे है इंडिया वर्ल्ल टेस्ट चैंपेंशिप फिर से हारने वाली है सब देखते हैं इस वीडियो में तो पहली स्टोरी येस आदिपुरुष का एक और ट्रेलर आया है पता नहीं कितवा ट्रेलर है लेकिन एक और आया है आदिपुरुष के मेकर्जी इतने कन्फ्यूज होगा है कि उन्हें टाइटल में ब्रैकेट में डालना पड़ रहे है फाइनल ने फाइनल ट्रेलर और नहीं कि फाइनल ऐसा लग रहा है एडिटर ने फाइनल कट मारते टाइम जो टाइटल रगा था न वो ही रख दिया आदि पुरुष फाइनल फाइनल कट बना अब मेकर्ज इतने स्मार्ट है कि सारे ट्रेलर निकालने के बाद भी रावन का लुक अभी तक रिवील नहीं किया तुम VFX देखो, Music देखो, Dialogues देखो, रावन, रावन को डाइरेक्ट थेटर में देखना नॉर्माली मूवी के ट्रेलर इसलिए आते क्योंकि ओ मूवी में क्या है रफ आइडिया आ सके इसलिए इस मूवी में हमें रफ आइडिया ये मिल रहा है कि बिचारे मेकर्स चाहते है कि कैसे तो ओडियन्स आजाए थेटर में, बात में हम लोग देख लेएंगे पहले आजाओ ये मूवी जल्दी रिलीज नहीं हुई ना, इनके मेकर्स ने ट्रेलर डाल डलके दिरे दिरे पूरी पिक्टर रिलीज कर देंगे अल्च इस ट्रेलर में एनिमेशन की वापसी हो चुकी है, येस, जिस VFX को फिक्स करने के लिए 6 महीने लिए आदिपुरुष के मेकर्स ने, वो ऐसा का वैसा ही है इस लाइक होंबग, करना पड़ता है, मन नहीं हो रहा है, करने का लिकिन करना पड़ता है अब देखते है, रावन का actual hairstyle तो अब सीधा मूवी में देखने मिलेगा बट आई genuinely feel dialogues बहुत बढ़ी आए, music बहुत बढ़ी आए, BGM बहुत बढ़ी आए, बस VFX और रावन के looks जो कि वो लोग मस्त पे की छुपा रहे हैं, बट I hope मूवी अच्छी चले और क्या रोडी इसके season 19 में देखने मिला ऐसा एक शक्स, जिसको भाई कोई expect ही नहीं कर रहा था जिसको अशनीर समझने है और अशनीर समझे है, लेकिन हम बात कर रहे है थारा भाई जोगिंदर की येस जोगिंदर भाई दिमाग का इलाज कराने आये रोडी में और ये रोडी सीजन 19 तक कब पहुचा, कब पहुचा छोड़ो, पहुचा ही क्यों अब जाके रोडी इस 18 प्लस हुआ है, लेकिन 18 प्लस वाली हरकत तो सीजन 1 से चल रही है इनकी इस थारा भाई जोगिंदर इस सल की रोडी में देखने मिलेंगा और वह एक इस सल त्रोफी जीद कहेंगे अतना अगे गा, इतना अगेगा इतना होंगी थारा भाई जोगिंदर इतना रोष्ट होएगा बिग बॉस बिग बॉस करते करते रोडीज में पहुच गया और इंटरनेट पे बहुत लोग यह भी न्यूस फैला रहे कि थारा भाई जोगिंदर का एक्षिडेंट हो गया जो चल बसे शरम करो मस्ती करना अलग बात होती है यह मरवर जाने वाली मस्ती अलग होती है यह मत करो इससे उसके फ्रेंड्स फैंबली को अफेक्ट हो सकता है यार रुपयागर के ऐसी अफवा ना फिला है और अफवा की बात चली दिये तो अगली बहुत इंटरेस्टिंग न्यूस है क्या हमारे अपने दिलजीत दोसंत कर रहे है टेलर स्विफ्ट को डेट काइली जैनर के कमेंट सेक्शन से सिधा टेलर स्विफ्ट के पास पोच गए तो अपैरेंटली वैंकूबर के किसी कैफे में टेलर स्विफ्ट और दिलजीत पाजी टची-टची क्लोजी-क्लोजी हो रहे है नहीं यह मैं नहीं बोल रहा हूं कि कैफे में मोजुद उनके फैंस बोल रहे हैं और जब यह बात भार आई तो दिल जीत ने खुद एक ट्वीट करके यह बोला यार प्राइवसी नाम दीवी चीज हुन दिया डिना ही तो करनी रहा है उपर से चशमेवाला इमोजी डाल के और पूल बन रहा है समझ रहे हो भाई चोटे मोटे लफटे तो करता ही नहीं यह तो काहली को छेड़ता है यह तो सीधा टेलर स्विट नॉर्मल डेट थोड़ी होती है अभी लगते है टेलर स्विट को भाभी बूल की बुलाना पड़ेगा और वोल्ड टेस्ट चैंपेंशिप उसमें इंडिया उस्ट्रेला से हारने अवाली है इसा लग रहा है और इसके लिए हमेशा की तरह लोग आईपेल को ब्लेम कर रहे हैं कि यह साल्या आईपेल गहते हैं इंडिया के नहीं कि आईपेल दो म और जितके इंडिया ने बैटिंग लिया है और जितना बॉल स्विंग नहीं हो रहा है और से वर्ल्ड नमबर उन बॉलर को बाहर बिटा है इंडियान से बोला तो स्पीन अच्छा करता है सपीन ए राउंड अफ द्रिंक्स अपने टीमेट्स के लिए 469 रंस का चमाट खाने के वाद हमारे बैट्समें रोहित ने बनाए 15 रंस शुब्मन ने 13 और विराट और पुजारा ने 14 चौदा वो लंच के लिए लेट हो रहा था शहाई जोड़ो जोक सपर मैज देखने कौन आया था आई शो स्पीड इस अमेरिकन यूट्यूबर स्पीड इंडिया वर्स अस्ट्रेलिया देखने आया था खासकर अपने वाइराट कोली के लिए वाइराट दोस्ट जब रोनाल्डो का मैज देखने क्या था तब वो अच्छा खिजा था नहीं ना तो पनोती आया क्यों देखने अभी तो ऐसा लग रहा या तो यहां से ड्रो होएगा या तो इंडिया हारेगी और ट्विटर की तरह मेटा ने भी सब्सक्रिप्शन प्लैन निकाला है जहां पर आप वेरिफाइट टिक ले सकते हो पैसे देखे येस इंस्टाग्राम और फीसबुक पे आप पैसे बरने की जरूरत नहीं है 700 बजगे नहीं 700 रुपे बजगे यह नहीं बोल रहा हूं कम से कम मेटा वह इलन मस्क की तरह अमिता बच्चन शारुक करन का ब्लुटिक निकाल तो नहीं रहे वह क्या करते इलन मस्क का आइडियास कोपी करते है फिर उनसे बेटर प्रिजे हम लोग को तो यूपी में चोरी के किसे तो आपको मैंने बहुत बदाये लेकिन यह वाला थोड़ा अलग है कानपूर में तीन चोरों ने एक वैन चोरी की और निकलते टाइम मालूम पढ़ा कि ड्राइविंग तो किसी गो नहीं आती है तो दोस्त गाड़ी चुराने के ल गाड़ी पीछे तबाएंगे तो पीछे जाएगा इसमें होता है तीनों मोबाइल चुराने की ट्रेनिंग पर गाड़ी चुरा रहे थे तो वही बात हो कि इंस्टाग्राम पर आके भी टिक टॉक वाले वीडियो बनाना यह बीना प्लैनिंग के उठके कहीं भी जाने वाल अभी फ्लाइट में बहुत सारे लोग बैठे होंगे आपको इमर्जंसी एकजिट का दोर तो पता ही है पर तभी सूचा अगर वो किसी ने चालू प्लेन में खोल दिया तो क्या होगा यह साउथ को यह जा रही है एक फ्लाइट के पैसेंजर में चालू फ्लाइट में हवा में एमर्जंसी डूर खोल दिया जबकि किसी को कोई इमर्जंसी नहीं था भाई इधर एक्सप्रेश ट्रेन में खीडकी नहीं खुलती इसना फ्लाइट का इमर्जंसी डूर खोल दिया पाइलेट को भी मालूम नहीं पड़ा कोई दर्वाजे के साथ मस्ती कर रहा है वो भाई ठीक है चलो खोल रहा है तो खोल रहा है पागल अदमी है आज बजुवाले लोग को समझा नहीं उनलोग को क्या लगा गुटका थूपने के लिए खोल रहा है यह बोला उसके दोस्त इसको उतरना नहीं बोलते धर्ती फार के जमिन का अंदर जाना बोलते मेरको घुटन हो रहा है उसमें पूरे फ्लैट की कबर खुद दूँगा ताला सोचो कोई पहली बार प्लेन में बैठा होगा इसके बाद तो कभी बैठे ही ना देखो कम माकस आने के लिए फैमिली वाले गाली देते हैं यह तो बहुत जगा पर हमने देखा है वो लोग मेरा बयान ले इससे पहले मैं अपनी जान दे दूँग लेकिन कम माकस आने पर फैमिली अगर सेलिब्रेट करे तो जान दुझके उतना ही लिख्या आया क्या मेरे टाइम में भी ऐसे बहुत लोग होते हैं इससे पास होने इतना लिख्या एक गंटे में निकल जाते हैं इसके पैरेंट्स को ही मालूम है यह पास हो गया वही बहुत बड़ी बात है जो 80-90% लाके भी रो रहे ना देखो यह एक भी सब्जेक में एक भी मार्क कम आता न तो लुड़क जाता बस ऐसे ही पास होते होते ग्राजुएशन कर ले भाई फिर ग्राजुएशन के नाम पे कोई ना कोई दुकान तो तो खोली लेगा बी कॉम चायबा गेडा अभी हम सबको बता है चाहिना में खाने के नाम पे क्या-की खते यह लोग लेकिन जहां पर नहीं खाना वहां पर खिला जा रहा है पहले बता रहो हो खाना खा रहे हो तो खाना नीचे र Cellar और फिर देखो जपान में एक आदमी के डिनर में जिन्दा मेंड़क निकला येस देखो वीडियो देखो चाइनावलों से कॉम्पटिशन करने के और भी तरीके है ये सब करने की ज़रूत नहीं है मेंड़क लेबरेटरी से बाहर क्यों आ रहे नूडल्स में मेंड़क है माना मैंने भरोसा नहीं लोक कर लेकिन जिन्दा मेंड़क आजकल के शेफ लोग ना अपने आपको बेर ग्रिल्स समझ रहे तुमको आईसा डाइनिग एक्सपिरियंस देंगे लगे आई नी रेश्टरूंट में खा रहे वो था अच्छा वो बंदे का ध्यान खाने में था दारक मैं था वगरा देखते खाता ना अगले दिन सुवए पेट से आवाज आती अरे भाईया वो मेंडग बिर्यानी है अगर मैं बोलू कि किसी का बेटा या बेटी बनने के लिए आपको पैसे मिलेंगे तो अब बनोगे चायना में एक औरत को उसके माब आपने फूल टाइम बेटी बनने के लिए पैसे ओफर किये वो भी 47,000 पर मन्थ सेलरी अपने ही बेटी को बेटी बनने का पैसा मिल रहे है कौनसी जॉब अपनी है भाई इदर हम 25-26 साल फ्री में बेटा बनके गुम रहे है 26 साल का कैलकुलेट करू 45,000 26 multiplied by 12 is 312 312 multiplied by 47,000 is 1 crore 1 crore? is 1 crore 46,64,000 यस बंदी को आदर्श बेटी बनने के लिए 47,000 मुली सैलरी मिली जिसमें उसे सुबा एक गंटा उटके अपने बाबापके साथ डांस करना होता है फिर क्या भाजी बीजी लेने ग्रोसरी शॉपिंग जाना होता है उनका ध्यान रखना होता है ड्राइविंग करनी होती और वेकेशन्स प्लान करने होते क्या करू चाइना जा भी तो नहीं सकता साला खाते भी कुछ भी है लो इदर गुजराती वेज आदमी उदर क्या खाएगा जोग सबाट मुझे बेटा बनने के लिए पैसो की जरूरत नहीं है क्रिप्टों भी चलेगा और अगर मैं बोलू कि एक मरा हुआ आदमी शम्शान घाट में उठ जाये तू MP में एक मरा हुआ आदमी अपनी चिता पर लेटा था और उदर से उठ गया ये सही है ठीक है आदमी जिन्दा है मजा आ रहा है लेकर चिता पर लेटे लेते क्यों जिन्दा है हाँ तुम इस तरह जिन्दा हो रहे हो उदर किसी और के मरने का टाइम आ जाएगा तो वैसे भी शम्शान घाट में पहले फटके चार रहती है सबकी बेसिकली ये 22 बचानक से बेवोश होकर गिर गये फिर आसपास के लोगों ने चेक किया साथ से थोड़ी बहुट नहीं चल रही थी तो आदमी लोग ने मरा हुआ डिकलैर कर दिया डॉक्टरों नहीं किया पॉइंट नोट करो को पॉइंट नहीं किसी और जिन्दा चला देते है उसको भू भूला कि सिक्वट पर सिक्वेलट है तुम लोग को फिर क्या डॉक्टर के बास लेके क्या डॉक्टर बोला दिल तो चल रहा है इसका हाँ ट्रीटमेंट कराओ इसका नहीं जो लोग लेके गए समसान में उनका और अपना गुमा हुआ फोन ढूनने के लिए कोई किस हद तक जा सकता है तो 36 गर के एक ऑफिसर न पानी में तो तिर को लगते हो चाल होएगा है इस बंदे ने तीन दिन तक रोज 30 होर्सपावर की पम से पानी निकाला बेटा क्या हुआ फोन हिस्ट्री डिलीटेड नहीं था क्या था भाई क्या है बेसिकलिए अपने दोस्तों के साथ पिक्निक मनाने गए ते डैम के वहा थी गवर्मेंट को मालूम पड़ा तो बंदे को सस्पेंड कर दिया और 53,000 रुपीज की फाइन हुई इतनी गर्मी में तुने 21,000,000 लीटर पानी वेस्ट किया 53,000 रुपीज बहुत कम है फोन डूंड़ और पता लगा हुआ इसा कौन सा सब्सक्रिप्शन लिया इसने जि